वहीं शेखपुरा में मां सरस्वती की मूर्ति विसर्जन के दौरान दो पक्षों के बीच जमकर मारपीट हुई। बताया जा रहा है कि किसी बात को लेकर दो पक्षों के बीच विवाद हुआ, जिसके बाद मारपीट में 10 से ज्यादा लोग घायल हुए। आपको बता दें कि यह घटना जिले के शेखोपुर सराय थाना क्षेत्र की है। वहीं नालंदा के छबिलापुर थाना में शराब के नशे में डांस कर रहे दो युवकों को गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि प्रशासन के सख्त निर्देश के बाद भी सरस्वती पूजा में डीजे बजाने के साथ कुछ लोग शराब के नशे में बार बालाओं के साथ डांस कर रहे हैं। इसकी सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचकर कार्रवाई करते हुए दो युवकों को गिरफ्तार कर लिया और पूरे मामले की छानबीन कर रही है। वहीं मोतिहारी के पकड़ी दयाल थाना क्षेत्र के चोरमा में सीआरपीएफ जवान के जमीन पर रिश्तेदारों ने जबरन कब्जा कर लिया। इतना ही नहीं, सीआरपीएफ जवान को रिश्तेदारों ने जान से मारने की धमकी भी दी है। मामला 2 कट्ठा जमीन पर चल रहे विवाद का है। जम्मू कश्मीर में तैनात सीआरपीएफ एएसआई इफ्तिकार अहमद खान ने इस मामले में पकड़ी दयाल के डीएसपी को आवेदन भी दिया है, मगर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है, जिससे पीड़ित की समस्याएं काफी बढ़ गई हैं। रुक करते हैं अगली खबर का। पूर्णिया के सहायक खजांची थाना क्षेत्र में अपराधियों ने गोलीबारी की घटना को अंजाम दिया है। बताया जा रहा है कि शादी समारोह में शामिल होने आए लोगों पर अपराधियों ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसमें 2 लोग घायल हो गए, जबकि एक युवक की मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं युवक की पहचान सहरसा के रहने वाले राजकुमार सिंह के रूप में की गई है। वहीं बेगूसराय में दरिंदों ने एक छात्रा के साथ रेप कर उसकी हत्या कर दी और शव को फेंक दिया। घटना बेगूसराय के बीरपुर थाना क्षेत्र की है। बताया जा रहा है कि 5 दिन पहले छात्रा बिस्कुट खरीदने के लिए अपने घर से निकली, लेकिन वापस घर नहीं लौटी। परिजनों ने खोजबीन के बाद 14 फरवरी को वीरपुर थाने में अपहरण की लिखित शिकायत दर्ज कराई। आज ग्रामीणों ने छात्रा के शव को नदी में तैरते देखा तो सूचना पुलिस को दी। वहीं मौके पर पुलिस ने पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और पूरे मामले की छानबीन कर रही है। वहीं परिजनों का आरोप है कि छात्रा की दुष्कर्म करने के बाद ही हत्या की गई है। शेखपुरा के अरियरी थाना के चोर दरगाह में मोबाइल फोन पर 3 तलाक दिए जाने का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि एक पत्नी ने अपने पति से खर्च के लिए रुपए की मांग की तो उसने फोन पर ही उसे तलाक दे दिया। पीड़िता ने न्याय के लिए एसपी से गुहार लगाई है। पीड़िता ने कहा कि शादी के बाद से ही ससुराल के लोग दहेज के लिए उसे प्रताड़ित कर रहे हैं। वो पिछले 1 साल से 2 बच्चों के साथ अपने मायके में रह रही है।
मेरा तलाक, 3 तलाक डिवोर्स दिया गया है मेरे शौहर ने, और उसी के चलते हम केस करने के लिए यहाँ आए हैं।
कौन दिया है?
मेरे शौहर ने, हस्बैंड ने।
कब?
जी, 8 दिन पहले की बात है।
क्या
फ़ोन पे दिए हैं।
कहाँ रहते हैं?
भुवनेश्वर में रहते हैं। पैसों के लिए हमें पूछताछ किए, अपना खर्चा पानी अपना बाल बच्चों के लिए, तो इस बिना पे वो हम।
वहीं मधुबनी जिले के परसा गांव में आपसी रंजिश में एक पड़ोसी ने अपने पड़ोसी के ही घर में पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी। बताया जा रहा है कि मोहम्मद सुलेमान के घर में आग लग गई है, जिसके कारण लाखों की संपत्ति और मवेशी आग में जलकर खाक हो गए। आपको बता दें कि कुछ ही दिनों में मोहम्मद सुलेमान की बेटी की शादी है, तो वहीं मोहम्मद सुलेमान का कहना है कि उन्होंने अपने पड़ोसी ज़हीरुल नदाफ और मोहम्मद इंताज के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है। मसौढ़ी के मोहद्दीपुर गांव में एक 35 वर्षीय व्यक्ति के शव मिलने से इलाके में सनसनी मच गई। बताया जा रहा है कि मृतक की पहचान स्थानीय निवासी जीतन चौधरी के रूप में हुई है। वहीं घटना की सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुंचकर मामले की छानबीन कर रही है। वहीं मसौढ़ी के तारेगना गांव में बच्चों के बीच खेल के दौरान हुए विवाद ने बड़ा रूप ले लिया। दरअसल बच्चों के बीच हुए मारपीट में दोनों पक्षों के परिजन भी शामिल हो गए, जिसके बाद जमकर मारपीट हुई। बताया जा रहा है कि इस दौरान हवाई फायरिंग भी की गई। वहीं इस घटना की सूचना पाकर पुलिस ने मामले की छानबीन शुरू कर दी है। पूर्णिया में अपराधियों ने सांसद के भाई पर जानलेवा हमला किया है। बताया जा रहा है कि अपराधियों ने बीती रात सांसद के भाई पर जानलेवा हमला किया। पूर्णिया सांसद संतोष कुशवाहा के बड़े भाई पर बीती रात बीच सड़क पर जानलेवा हमला किया गया है। इस हमले में सांसद के बड़े भाई हरेंद्र कुशवाहा तो बाल बाल बच गए, लेकिन उनकी स्कॉर्पियो की गाड़ी को बदमाशों ने पूरी तरह चूर कर दिया। पुलिस इस मामले की छानबीन कर रही है।
हम रामबाग से एक शादी समारोह में जा रहे थे और 3 गाड़ी से ओवरटेक करके हमारी गाड़ी को रोका गया और उसके बाद जो है हमारे ऊपर जानलेवा हमला किया गया। हम किसी तरह जान बचा के वहाँ से भागे हैं और भाग दौड़ के क्रम में हमें चोट भी आई है, ठीक है। और उसके बाद जो है हम कुछ लोगों को पहचान चुके हैं, जिसकी जानकारी हम एसपी साहब को दे दिए हैं।
वहीं शेखपुरा में भी किसानों के समर्थन में देशव्यापी रेल रोको अभियान के तहत महागठबंधन के कार्यकर्ताओं ने गया से क्यूल जाने वाली मेमू ट्रेन को रोककर विरोध किया। मौके पर सीपीआई के जिला सचिव प्रभात कुमार पांडे, RJD जिला अध्यक्ष संजय कुमार, किसान नेता कमलेश कुमार मानव ने मांग की कि किसान विरोधी कृषि कानून केंद्र को वापस लेनी चाहिए, साथ ही बिहार में मंडी व्यवस्था लागू भी करनी चाहिए। वहीं औरंगाबाद में सड़क सुरक्षा माह का समापन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान सांसद सुशील कुमार सिंह ने कहा कि केंद्र सरकार सड़क पर लोगों के जीवन की सुरक्षा को लेकर सजग है। पीएम मोदी और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी इसके लिए कई मुहिम चला रहे हैं। इसी मुहिम के तहत राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा माह चलाया गया।
वहीं मुंगेर जिले के असरगंज प्रखंड के बंधन बैंक जलालाबाद शाखा में कैशियर के पद पर कार्यरत मोनिका कुमारी को दो बाइक सवार अपराधियों ने गोली मार दी और मौके से फरार हो गए। वहीं घटना के बाद स्थानीय लोगों ने घायल युवती को PHC Asarganj लाया, जहां उसे बेहतर इलाज के लिए भागलपुर रेफर कर दिया गया है। वहीं पुलिस को घटना की सूचना दे दी गई है, जहां पुलिस मामले की जांच कर रही है। वहीं मुंगेर जिले के संग्रामपुर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में डॉक्टरों की दबंगई देखने को मिली है। बताया जा रहा है कि एक महिला के इलाज के दौरान ANM मरीज के परिजनों पर भड़क गए, जिसे लेकर मरीज के परिजन और ANM के बीच तू तू मैं मैं होने लगी। मामले को सुलझाने में कई घंटे भी लग गए। वहीं सुपौल के त्रिवेणीगंज में व्यवसायी पुत्र की हत्या को लेकर किए गए विरोध प्रदर्शन में पुलिस को बड़ी कार्रवाई की है। दरअसल हत्या के विरोध में प्रदर्शन करने वाले 24 नामजद और 100 अज्ञात लोगों पर पुलिस ने FIR दर्ज की है। बताया जा रहा है कि हाल ही में व्यवसायी पुत्र की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी, जिसके विरोध में जिले के NH 327 को जाम कर विरोध प्रदर्शन किया गया था। पुलिस ने इसी मामले में कार्रवाई की है। बिहार में मैट्रिक परीक्षा की शुरुआत हो चुकी है। सूबे में आज मैट्रिक परीक्षा का दूसरा दिन रहा, जहां बिहार के तमाम जिले में मैट्रिक के परीक्षार्थियों ने एग्जाम दिया। इसी कड़ी में जमुई के 30 परीक्षा केंद्रों पर भी मैट्रिक की परीक्षा हुई। बताया जा रहा है कि जमुई जिले में अब तक कुल 460 परीक्षार्थी एग्जाम में अनुपस्थित रहे। आपको बता दें कि Jamui SDM Pratibha Rani, ADM Kumar Sanjay Prasad, DDC Arif Hasan लगातार सभी परीक्षा केंद्रों पर निरीक्षण भी कर रहे हैं। वहीं सुपौल के त्रिवेणीगंज में मैट्रिक परीक्षा दे रहे दो फर्जी परीक्षार्थियों को गिरफ्तार किया गया है। बताया जा रहा है कि मैट्रिक की परीक्षा दे रहे दो फर्जी परीक्षार्थियों को SDO Sheikh Z Hasan ने रंगे हाथ हिरासत में लिया है और त्रिवेणीगंज थाना को सौंप दिया। यह घटना RKBA +2 उच्च विद्यालय त्रिवेणीगंज की है। वहीं भोजपुरी इंडस्ट्री में फिल्म स्टार की ऑनलाइन स्क्रीनिंग का भी खूब चलन है। आपको बता दें कि भोजपुरी इंडस्ट्री की सुपरहिट जोड़ी मानी जाने वाली खेसारी लाल यादव और काजल राघवानी की लिट्टी चोखा आखिरी फिल्म है। चाहे बात फिल्मी पर्दे की करें या रियल लाइफ में, इनके फैंस दोनों को साथ में देखना खूब पसंद करते हैं। खबर है कि खेसारी लाल यादव और काजल राघवानी के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। ऐसे में सूत्रों के हवाले से ये बात सामने आई है कि 9 अप्रैल को रिलीज होने वाली भोजपुरी फिल्म लिट्टी चोखा दोनों की आखिरी फिल्म साबित हो सकती है। काजल ने कहा कि आज वो जिस मुकाम पर हैं वो उन्होंने कड़ी मेहनत से हासिल की है। उन्हें खेसारी लाल यादव या किसी अन्य कलाकार के साथ काम करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन खेसारी लाल यादव हर जगह उन्हें बदनाम कर रहे हैं।
फिलहाल बुलेटिन में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, बने रहिए NATION NEWS के साथ। धन्यवाद। वहीं चाईबासा के उपायुक्त सभागार में चल रही बैठक के दौरान सिंहभूम सांसद गीता कोड़ा गुस्से से आग बबूला हो गई। दरअसल गीता कोड़ा डीएमएफटी फंड के खर्च की समीक्षा नहीं करने पर अधिकारियों की जमकर क्लास लगाई। इस दौरान उन्होंने कहा कि डीएमएफटी फंड के रुपयों का उपयोग जरूरी योजनाओं जैसे पुल, पुलिया, सड़क निर्माण सहित अस्पतालों में बेहतर सुविधा प्रदान करने के लिए किया जाए। वहीं सरायकेला जिला की ईचागढ़ प्रखंड के बुदालंग विद्यालय परिसर में बाड़ी परियोजना और महिला उत्पादक समिति का उद्घाटन किया गया। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम में नाबार्ड के मुख्य महाप्रबंधक, जिला विकास प्रबंधक, एलडीएम सहित बड़ी संख्या में अन्य वरीय पदाधिकारी भी मौजूद रहे।
हो जाएगा कोई भी सामान उसके हम लोग सर लेवल भी बना
व्यापी रेल रोको अभियान का असर झारखंड में भी देखने को मिला। झारखंड की राजधानी रांची के नामकुम स्टेशन पर वाम दलों के कार्यकर्ताओं ने रेल पटरियों पर उतरकर अपना विरोध प्रदर्शन किया। वाम दलों को रेल पटरियों से हटाने में आरपीएफ जवानों को काफी मशक्कत करनी पड़ी। वहीं आंदोलनकारियों ने कहा कि जब तक केंद्र सरकार तीनों नए कृषि कानूनों को वापस नहीं लेती तब तक आंदोलन जारी रहेगा। इस दौरान कोलकाता रांची शताब्दी को गंगा घाट स्टेशन पर कुछ देर के लिए रोका गया, जिससे यात्रियों को परेशानी का भी सामना करना पड़ा। रांची में RJD प्रदेश कमेटी ने पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। आपको बता दें कि रांची के अल्बर्ट एक्का चौक पर RJD कार्यकर्ताओं ने केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पुतला भी फूंका। वहीं चाईबासा के पश्चिमी सिंहभूम जिले के चक्रधरपुर अनुमंडल थाना क्षेत्र के पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है, जहां पुलिस ने भाकपा माओवादी संगठन के सेंट्रल कमेटी के सदस्य जैमन और उसके सहयोगी को गिरफ्तार किया है। वहीं दोनों की गिरफ्तारी के बाद हुई पूछताछ में मिली जानकारी के मुताबिक सिलेंडर बमों को भी बरामद किया गया है। आपको बता दें कि पुलिस को गिरफ्तार नक्सली से मिली जानकारी के बाद और नक्सलियों के कमर टूटने के भी आसार हैं। वहीं रांची पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। दरअसल हाल ही में दशम थाना क्षेत्र स्थित सेल्फी पॉइंट के पास एक शव बरामद किया गया। इसी मामले में पुलिस ने इस घटना में शामिल 3 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं पुलिस का कहना है कि एक और आरोपी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है, जिसको लेकर फिलहाल छानबीन चल रही है। वहीं सरायकेला जिला की ईचागढ़ प्रखंड के बुदालंग विद्यालय परिसर में बाड़ी परियोजना और महिला उत्पादक समिति का उद्घाटन किया गया। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम में नाबार्ड के मुख्य महाप्रबंधक, जिला विकास प्रबंधक, एलडीएम सहित बड़ी संख्या में अन्य वरीय पदाधिकारी भी मौजूद रहे।
हो जाएगा कोई भी सामान।